All India my brothers and.
दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? I hope friends आप सभी लोग वेल एंड गुड होंगे। तो यार जैसे कि आप सभी लोगों को पता है ना कि हमारा जो supercell अकाउंट होता है उसको अगर हमने लॉगिन लॉगआउट करना है तो उसके लिए हमको चाहिए क्या होता है, ईमेल अकाउंट एंड OTP। तो यहाँ पर ना बहुत से ऐसे मेरे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं जो कमेंट कर रहे हैं कि भाई अगर हम लॉगिन करने जा रहे हैं ना तो हमको OTP ही नहीं दे रहा supercell वाला, क्या हो गया क्या नहीं हुआ। तो वो बहुत ज़्यादा चिंता में है कि भाई मैं कहीं बैन हो गया, क्या हो गया। तो यार ऐसा कोई बात नहीं है, नॉर्मल सा लाइक ग्लिच कहते हैं होता है, तो उसको सॉल्व करेंगे इसमें। वीडियो को एंड तक देखना। एंड आपको ना इसमें मैं दो मेथड बताने वाला हूँ। एंड फर्स्ट मेथड में भी काम ना करे तो सेकंड ज़रूर करेगा। एंड यार मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ, आप ना दोनों मेथड यूज़ करना। होता है क्या है कि कई बार पहला चलता है नहीं चलता है, सेकंड चलता है नहीं चलता। तो मेरा जो ओपिनियन है आप दोनों मेथड यूज़ करना। एंड यार आपका भाई एक ही रिक्वेस्ट करता है, प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना। एंड चैनल पर अगर पहली बार हो तो बाजू वाला रेड सब्सक्राइब बटन ज़रूर ठोको यार, हथौड़े से ठोको, बस उसको ग्रे कर डालो। एंड वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो अच्छी ना लगे तो डिसलाइक कर देना। सो, बिना देर के चलो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर आपको हेल्प एंड सपोर्ट पे चले जाना है। एंड हेल्प एंड सपोर्ट पे जाने के बाद मैं आपको ना लिखित रूप से लाइक ना हैंड रिटन नोट्स जो होते हैं ना supercell के, वो दिखा देता हूँ कि भाई इन्होंने खुद बोला हुआ है कि हाँ एक्चुअली में आता है कई लोगों को ग्लिचेस और क्यों आता है। तो यहाँ पर ना उन्होंने कुछ ही पॉइंट्स लिखे हैं, बट इससे ज़्यादा हम कुछ करेंगे और डिफरेंट करेंगे जिससे हमारा जो OTP होता है ना वो आ जाएगा। तो यहाँ पर ना कुछ उसने कहा है कि भाई अगर आप पुराना OTP डालते हो, लाइक ना अपडेटेड OTP नहीं डालते, ओल्ड OTP डालते हो, तो उससे आपका लॉगिन नहीं होगा। और इसलिए ये सजेस्ट करते कि भाई हमेशा new brand new email OTP डालना। तो एंड सेकेंडली क्या कहते हैं ये लोग कि हाँ भाई कई बार ग्लिच आता है एंड कई बार नहीं आ पाता, तो एक बार अपना ईमेल आईडी चेक करो एंड इसी ईमेल आईडी को हम अच्छे से जांचेंगे। अब चलो यार फर्स्ट मेथड है हमारा ईमेल आईडी पर कुछ ना कुछ जुगाड़ करना, एंड जुगाड़ 110% होगा बिल्कुल सही। तो यहाँ पर ना आपको यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको क्या करना है, Gmail पे जाना है, Gmail को होल्ड करके रखना है और यहाँ आई का बटन दिखता है ना, आई के इन्फो पे क्लिक करो। इन्फो पे क्लिक करने के बाद ना दोस्तों यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है, स्टोरेज, ओके यहाँ पर है। स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद ना यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ऑप्शन मिलता है। इस क्लियर कैच पर आप क्लिक करोगे तो आपका लाइक ना कहते हैं ना वायरस वगैरह या जंक फाइल्स कह दो, वो सब क्लीन हो जाती है। एंड इससे आपका जो Gmail है वो रीस्टार्ट एक तरह रिफ्रेश हो जाता है। ओके, तो यहाँ पर आपका ईमेल आईडी आ सकती है। एंड तब भी नहीं आ रही ना, आप यहाँ पर जाओ, प्राइमरी में कई बार नहीं शो होता तो आपको ऑल इनबॉक्सेस में क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको सारे मेल्स आ जाएंगे जितने भी ये मतलब होंगे ना। तो यहाँ पर आपको supercell देखना है कि भाई आपको आया है कि नहीं आया। अगर आपको यहाँ पर भी नहीं आ रहा ना, हंड्रेड एंड टेन परसेंट श्योर, जो supercell भी कहता है कि चेक योर स्पैम फाइल्स, मतलब स्पैम फोल्डर, ओके, यहाँ पर आपको डेफिनेटली आएगा। एंड मेरे को नहीं आ रहा क्योंकि मैंने सारे चेक रखे हैं। यहाँ पर आपको ज़रूर supercell ID का मैसेज आएगा, अगर आपको तब भी ये दोनों चीज़ करने पे नहीं आ रहा है तो ज़रूर आएगा। एंड वो तो हो गया ना फर्स्ट मेथड। अब आते हैं सेकंड मेथड पे। सिंपली आपको ना यहाँ पर आपको सबसे पहले प्लेयर टैग कॉपी कर लेना है अपना। अब देखते जाओ मैं क्या करता हूँ। आप यहाँ पर ना हेल्प एंड सपोर्ट पे जाओ एंड यहाँ पर ना हम अपने जो बॉट सपोर्टर होता है ना supercell ID का, उससे बात करेंगे। यहाँ पर अकाउंट पे जाओ, नीचे स्क्रॉल करते हैं, हो जा भाई, एंड यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करना है। कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करने के बाद सिंपली मैसेजेस कर देना है। यहाँ पर भाई पहले ही हेलो चला गया, मैंने भेजा नहीं, चलो कोई बात नहीं। नेक्स्ट आपको supercell ID पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर लॉस्ट supercell, एंड यार आप सोच रहे हो कि भाई तूने लॉस्ट क्यों क्लिक किया, मेरा अकाउंट तो लॉस्ट नहीं है। एक्चुअली आपको OTP नहीं आ रहा ना, तो इसका एक प्रॉब्लम पता है क्या है, आपको ईमेल आईडी थोड़ा कहते हैं ना रिफ्रेश नहीं है, तो आपको ना यहाँ पर supercell ID से जो ईमेल आईडी होता है ना वो रिफ्रेश नहीं है। आपका ईमेल आईडी की बात नहीं कर रहा, supercell ID जो कनेक्टेड ईमेल अकाउंट है ना वो रिफ्रेश करना है एक बार। तो यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल्स मांगेगा, आपको यहाँ पर फिल कर देना है, लाइक आपका क्लैन का नाम, आपका नाम, प्लेयर टैग हमने कॉपी किया था वो भी मांगेगा। तो यहाँ पर होगा क्या एक्चुअली दोस्तों, आपको जो यहाँ पर एक जो गेम है ना, ईमेल आईडी जो होता है गेम से कनेक्टेड ईमेल आईडी, वो रिफ्रेश हो जाएगी एंड वो आपका OTP ज़रूर आएगा। तो यहाँ पर लाइक इसने क्या मांगे हमसे, मांगा है हमसे टैग, तो टैग दे देना है। टैग देने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर सेकंड क्या कह रहा है कि अपना नाम बताओ भाई विलेज पे क्या है, मतलब ना ऐसी डिटेल्स दे देनी है। एंड डिटेल्स देने के बाद आपका जो ईमेल आईडी है वो रिफ्रेश हो जाएगा। एंड अगेन आप ट्राई करोगे ना, ये ना किसी और फ़ोन में ट्राई करना, मतलब कोई और गेम में लॉगिन करके ये चीज़, ओके, तब आपको ईमेल आईडी अपने वाले पे आ जाएगा। ये उसी, क्योंकि उस गेम तो लॉगिन नहीं कर पाओगे तो किसी और सेकंड गेम में लॉगिन करके ये चीज़ करना जो सेकंड मेथड है, ओके। उस अपना प्ले टैग कॉपी कर लेना उस ईमेल आईडी का, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन उसकी दे देनी है। इन्फॉर्मेशन देने के बाद यहाँ पर आपका जो ईमेल आईडी वो रिफ़्रेश हो जाएगा एंड आपको OTP आने लग जाएगा। ये दो मेथड है ना दोस्तों, दोनों मेथड यूज़ करना, मैं पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ। हम कहते हैं ना कि सेकंड मेथड भी मतलब ना एक परसेंट कहते हैं कि भाई नहीं चला तो फर्स्ट चल जाएगा, फर्स्ट नहीं चला तो सेकंड चल जाएगा, मतलब आप दोनों ही यूज़ करो। एंड आई होप आपका जो ईमेल आईडी पे OTP problem solve हो जाए। बस यही थी आज की वीडियो। अगर आपको हेल्पफुल लगी है ना, एंड अगर चाहते हो ऐसी हेल्पफुल वीडियोस देखना, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब नहीं करो यार, तुम ठोक डालो सब्सक्राइब बटन को, हथौड़े से ठोको, जैसे मर्जी ठोको, ठोक डालो। एंड वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक कर देना, एंड वीडियो अच्छी ना लगे तो डिसलाइक कर देना। मैं तो अपनी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय।